लर्निंग हरियाणा यूट्यूब चैनल की ओर से सभी साथियों को नमस्कार। आज ज्योग्राफी का चैप्टर है नया, भारत का भौतिक स्वरूप को आगे बढ़ाते हैं। तो भारत का भौतिक स्वरूप पढ़ने से पहले हम पाँच या छह चीज़ों पर विचार करेंगे। सबसे पहला है पर्वत, पर्वत, नंबर दो पठार, नंबर तीन मैदान, नंबर चार तटीय या तट कहते हैं जिसको, और नंबर पाँच मरुस्थल। और ये चार पांच चीज़ें हैं, जैसे प्रायद्वीप, जिसको हम प्रायद्वीप या पठार एक ही बात है, या द्वीप, लक्ष्य द्वीप है, जैसे इन पे विचार करेंगे। सबसे पहले पर्वत, जो ये श्रृंखला है, किसकी श्रृंखला है? हिमालय पर्वत की। जैसे ये श्रेणियों में बटा हुआ है, इस तरह से तीन चार श्रृंखलाएं हैं हिमालय की। सबसे पहला है ट्रांस हिमालय, ट्रांस हिमालय। दूसरा है, इसको हम दूसरे को हिमाद्री या सर्वोच्च हिमालय या वृद्ध हिमालय भी बोलते हैं। तीसरा है और फोर्थ है एक शिवालिक, शिवालिक या नवीनतम हिमालय। दोबारा विचार करते हैं, हिमाद्री या सर्वोच्च हिमालय। थर्ड है हिमालय श्रेणी ही, हिमाचल श्रेणी या हिमालय, हिमाचल श्रेणी बोलते हैं इसको, हिमाचल श्रेणी। शिवालिक, इसमें क्या क्या आता है? जो पूर्व से पश्चिम है हिमालय, कितने किलोमीटर फैला हुआ है? चौबीस सौ किलोमीटर। इसका प्रादेशिक विभाजन भी हम देखेंगे। ट्रांस हिमालय जो पहला है, यहाँ पर जो आपकी के टू है या गोडविन ऑस्टिन, खासकर वो तो पाकिस्तान अधिकृत कश्मीर में है, तो यहाँ पर औसत ऊंचाई या काराकोरम, यहाँ पर क्या है, भारत की सबसे ऊंची चोटी काराकोरम है। इसके अंदर क्या क्या आते हैं? लद्दाख, लद्दाख और काराकोरम, इस तरह इस ट्रांस हिमालय क्षेत्र के अंदर आते हैं। इसकी औसत ऊंचाई जो देखें तो कितनी है? 6000 मीटर के आसपास है। हिमाद्री सर्वोच्च हिमालय, यानी कि ये हिमालय की सबसे ऊंची चोटी है। जैसे नेपाल के अंदर जो माउंट एवरेस्ट है, विश्व की सबसे ऊंची चोटी इसी के अंदर आती है।
इसमें नेपाल में इसको क्या बोलते हैं? सागर माथा, जिसकी ऊंचाई कितनी है? आठ हज़ार आठ सौ अड़तालीस। और कई बुक क्या दिखाती है? Eight eight thousand eight hundred fifty के आसपास भी दिखाती है। और थर्ड है जो हिमाचल श्रेणी, खासकर आपका कुल्लू मनाली <clears throat> इसी के अंदर आते हैं। शिवालिक जो क्षेत्र है लास्ट वाला, जो भारत के सबसे नज़दीक है, या वैसे तो ये भी भारत में है लेकिन जो हमारे सबसे नज़दीक है, खासकर इनको क्या बोलते हैं? दून बोलते हैं, या जैसे हरिद्वार या देहरादून। क्या क्या है? अब इसका प्रादेशिक विभाजन करेंगे। क्या करेंगे? प्रादेशिक जो हमने ये पढ़ा, जैसे ट्रांस हिमालय, हिमाद्री सर्वोच्च, इसको वृद्ध या बड़ा हिमालय बोलते हैं। हिमाचल श्रेणी खासकर कुल्लू मनाली इसके अंदर आते हैं। शिवालिक जो हिमालय है, नवीनतम हिमालय, दून, इनको दून बोलते हैं, जैसे देहरादून, हरिद्वार। और जो ये छः हज़ार औसत ऊंचाई है यहाँ पर है हिमाद्री सर्वोच्च के अंदर। और यहाँ पर ट्रांस हिमालय की जो औसत ऊंचाई है आठ हज़ार छः सौ ग्यारह मीटर। अब इसका प्रादेशिक विभाजन देखते हैं कैसे होता है। प्रादेशिक विभाजन जैसे इस तरह से, ये जो चार, सबसे पहला है जिसको पंजाब हिमालय या कश्मीर हिमालय भी बोलते हैं, जो कि कितना लंबा है? 560 किलोमीटर। ये कहाँ से कहाँ फैला हुआ है? सिंधु एवं सतलज नदियों के मध्य। कहाँ फैला हुआ है? सिंधु एवं सतलज नदियों के मध्य। फिर है कुमायूं हिमालय, जो कि कितना है? 320 किलोमीटर। कहाँ कहाँ है? सतलज एवं काली नदियां, सतलज एवं काली नदियों के बीच का। फिर है नेपाल हिमालय, जो कि सबसे लंबा है, 800 किलोमीटर है, काली नदी एवं तीस्ता नदी के मध्य। किसके मध्य? काली नदी एवं तीस्ता। और जो लास्ट है असम हिमालय है, वो कि 720 किलोमीटर है, जो तीस्ता एवं दिहांग नदियों के मध्य फैला हुआ है। तो इस तरह जो बताया था, ये टोटल लेंथ कितनी बैठती है? 2400 किलोमीटर। अब हम, ये तो था पर्वत श्रृंखला। एक यहाँ पर राजस्थान में बहुत ही प्रा, प्राचीन श्रृंखलाओं से, विश्व की सबसे प्राचीन श्रृंखलाओं में शिवा अरावली पर्वत है। कौन सा है? अरावली पर्वत। यहाँ से लूनी एवं माही दो नदियाँ निकलती हैं। लूनी नदी जो कच्छ रण, कच्छ के रण में गायब हो जाती है। और अब यहाँ पर आते हैं प्रायद्वीपीय, जैसे जो छत्तीसगढ़ है, यहाँ पर एक पठार है, छत्तीसगढ़ के अंदर एक पठार, यहाँ पर जो मैकाल का पठार है छत्तीसगढ़ में, इसकी सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? अमरकंटक, जहाँ से तीन नदियाँ निकलती है। मैंने पिछली वीडियो में जिक्र किया था। पहली जो सोन नदी इसके दक्षिण से और आकर गंगा मिल, मिलती है, नर्मदा पश्चिम की ओर बहती हुई अरब की, अरब सागर के अंदर गिर जाती है और महानदी उड़ीसा की ओर जाती हुई बंगाल की खाड़ी में गिर जाती है। एक विंध्याचल पर्वत है यहाँ पर, जो विंध्याचल पर्वत श्रेणी है उत्तर भारत को और दक्षिण भारत को अलग करती है। और यहाँ पर छत्तीसगढ़ के अंदर एक छोटा नागपुर का पठार है, छोटा नागपुर का पठार है, जिसको भारत का रूर बोलते हैं। क्यों बोलते हैं? क्योंकि खनिज उत्पादन के लिए बहुत ही बड़ा संपन्न पठार है। यहाँ से बहुत ज़्यादा खनिज प्राप्त होते हैं। क्या होते हैं? अब जैसे मकाले, मैकाल का पठार की ऊंचाई हमने सबसे ऊंची चोटी क्या बता दी, अमरकंटक। इसी तरह से मालवा का पठार मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में है, जो कि किसका बना हुआ है? ज्वालामुखी चट्टानों का। कौन सा है? मालवा का पठार मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में फैला हुआ है, जो कि किसका बना हुआ है? ज्वालामुखी चट्टानों का बना हुआ है। जो मैंने बताया मालवा का पठार छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश में, जहाँ से कौन सी नदियां निकलती, चंबल एवं बेतवा, तो ये क्या थे? पठार। अब मैदान का जिक्र करेंगे हम। पर्वत हो चुका है, पठार हो चुका है, मैदान। मैदान क्या है? नदियों द्वारा बहाई गई मिट्टी जब किसी सागर में या खाड़ी में गिरने वाली तो अपने साथ मिट्टी का निर्माण करती है। जैसे बंगाल की खाड़ी में गिरने से पहले गंगा एवं ब्रह्मपुत्र जो सुंदरवन डेल्टा बनाती है, तो वो सुंदरवन डेल्टा बहुत ही उपजाऊ क्षेत्र है। तो इस तरह उनको क्या बोलते हैं? मैदान। मिट्टी भी दो तरह की होती है, जलोढ़ मिट्टी बोलते हैं इसको। जलोढ़ मिट्टी के अंदर जो पुरानी मिट्टी है उसको बांगर बोलते हैं और नई मिट्टी को खादर बोलते हैं। मैदान के बारे में इतना ही। मरुस्थल देखें, मरुस्थल जो राजस्थान का ये एरिया है, कुछ पाकिस्तान के अंदर है। थार जिसको हम बोलते हैं, थार मरुस्थलीय क्षेत्र, यहाँ पर काफ़ी संख्या में कंटीले झाड़ियाँ मिलते हैं, जो कि यहाँ पर वर्षा भी काफ़ी कम होती है और यहाँ पर उपजाऊ, जो उपजाऊ क्षेत्र है वो बहुत ही कम है। अब तट को पढ़ेंगे, जैसे ये पश्चिमी तट है और ये वाला पूर्वी तट है। पश्चिमी तट है जो पश्चिमी तट है, जो भारत का पश्चिमी तट है वो 1600 किलोमीटर फैला हुआ है। इसको सह्याद्री भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? सह्याद्री। और इस साइड क्या है? अरब सागर। और इस साइड क्या है? बंगाल की खाड़ी।
यहाँ पर क्या है? बंगाल की खाड़ी। तो जो पश्चिमी तट है वो इसके मुकाबले थोड़ा सा बड़ा है। यहाँ पर पश्चिमी तट को तीन भागों में बांटते हैं। यहाँ पर गुजरात से, जो गुजरात है, गुजरात से गोवा तक उसको कोंकण तट बोलते हैं। क्या बोलते हैं? कोंकण तट। क्या बोलते हैं? कोंकण तट। और गोवा से जो कर्नाटक तक है उसको केनरा तट बोलते हैं। गोवा से कर्नाटक के अंदर जो मैंगलोर है या बेंगलोर है उसको क्या बोलते हैं? केनरा तट। केनरा तट। यहाँ पर जो गोवा से और कर्नाटक तक है उसको क्या बोलते हैं? केनरा तट। अब मंगलुरु से जो, मैंगलोर से लेके जो आपका कन्याकुमारी तक है, यहाँ तक उसको बोलते हैं मालाबार तट। कौन सा बोलते हैं? मालाबार तट। इसलिए यहाँ पर ये ऊंचा है इससे, और यहाँ पर अधिक वर्षा होती है, और इसलिए यहाँ से बहने वाली सारी नदियाँ नर्मदा और ताप्ती को छोड़कर उनका जो पानी है कहाँ पर गिरता है? बंगाल की खाड़ी में। अब पश्चिमी तट को भी तीन भागों में बांटा गया है। अब जैसे यहाँ से कन्याकुमारी से, कन्याकुमारी से कृष्णा के जो डेल्टा है ना, डेल्टा है, अब इस पे विचार करते हैं कन्याकुमारी से कर, यहाँ पर जो पश्चिमी तट की बात करें कन्याकुमारी से कृष्णा तक है जो, उसको बोलते हैं कोरोमंडल, कोरोमंडल तट बोलते हैं। क्या बोलते हैं? कोरोमंडल तट। अब कृष्णा से गोदावरी तक, कृष्णा से गोदावरी तक जो हमारा डेल्टा है उसको क्या बोलते हैं? गोलकुंडा, जहाँ पर हीरे की खान है, कर्नाटक के अंदर जो पाया जाता है गोलकुंडा। अब गोदावरी से, से गोदावरी से उत्तरी तट तक या ऊपरी, ऊपरी तट तक जो कह सकते हैं, ऊपरी या उत्तरी तट तक, इसको बोलते हैं उत्तरी सरकार। उत्तरी सरकार। एक चीज है यहाँ पर, जहाँ पर पूर्वी और पश्चिमी घाट मिलते हैं वहाँ पर नीलगिरी की पहाड़ियाँ हैं, नीलगिरी की पहाड़ियाँ हैं जो इनकी सबसे ऊंची चोटी है जिसको बोलते हैं डोडा बेटा। क्या बोलते हैं? डोडा बेटा, जिसकी औसत ऊंचाई जहां पर पूर्वी पश्चिमी घाट मिलते हैं वहां पर नीलगिरी की पहाड़ियां हैं, उसकी सबसे ऊंची चोटी क्या है? डोडा बेटा, जो कि कितनी है? दो हज़ार छह सौ सैंतीस मीटर ऊंची है। कितनी ऊंचाई है? दो हज़ार छह सौ सैंतीस। इसके दक्षिण ओर एक है पहाड़ी है जिसको अन्नामलाई की पहाड़ी, कौन सी पहाड़ी है? अन्नामलाई की पहाड़ी। उसकी भी एक ऊंची चोटी है जिसको क्या बोलते हैं? अन्नमुदी, मुदई, अन्नमुदई बोलते हैं, जिसकी ऊंचाई दो हज़ार छह सौ छियालीस किलोमीटर है। कितनी है? दो हज़ार छह सौ छियालीस, दो हज़ार छह सौ छियालीस किलोमीटर। एक पहाड़ों में यहाँ पर सतपुड़ा की पहाड़ी है, वो मैं थोड़ी देर बाद डिस्कस करता हूँ सतपुड़ा की पहाड़ी का। हाँ, जो ये अन अनमुदई है ये दो हज़ार छह सौ छियानवे मीटर, किलोमीटर नहीं सॉरी मीटर, कितनी ऊंची है? दो हज़ार छह सौ छियानवे मीटर। अब प्रायद्वीपीय का जिक्र करें तो भारत में जो कुल मिला के दो सौ सैंतालीस प्रायद्वीप मिलते हैं, जिनमें से दो सौ चार तो कहाँ पर है? बंगाल की खाड़ी में, और जो तैंतालीस वो कहाँ डूबे हुए हैं? अरब सागर में। और बंगाल की खाड़ी की सबसे जो लक्षद्वीप है, जैसे अंडमान निकोबार, यहाँ लक्षद्वीप है, अंडमान निकोबार द्वीप समूह है, यहाँ पर इसकी सबसे ऊंची चोटी क्या है? सैंडल पीक है। क्या है? Sandal peak. और यहाँ दो तरह के ज्वालामुखी पाए जाते हैं, बैरन और नारकोंडा। कौन से पाए जाते हैं? बैरन व नारकोंडा। बैरन है जो, और दूसरा क्या है? नारकोंडा। बैरन क्या है? सक्रिय है। क्या है? सक्रिय ज्वालामुखी है। और ये क्या है? सुपुष्ट, सुपुष्ट है इसको हम, या जो सक्रिय नहीं है, सुप्त, सुप्त ही बोलेंगे इसको, ये थोड़ा हाँ ऐसे ही नाम है, सुप्त है, यानी कि ये कभी भी उद्गार नहीं हुआ। और इसको जल्दी जल्दी रिपीट करता हूँ। यहाँ पर सतपुड़ा की जो पहाड़ियाँ हैं मध्य प्रदेश में, उसकी एक ऊंची चोटी है धूपगढ़ी। कौन सी है? धूपगढ़ी, जिसकी औसत ऊंचाई, जिसकी औसत ऊंचाई कितनी? सतपुड़ा की पहाड़ी किसकी है, जो कहाँ पे है? मध्य प्रदेश में। इसकी सबसे ऊंची चोटी कौन सी? धूपगढ़ी है, जिसकी ऊंचाई तेरह सौ पचास मीटर है। ये किसका बना हुआ है? ज्वालामुखी चट्टानों का बना हुआ है। ये इस तरह से वीडियो थी। Thanks for watching, have a nice day, have a nice day.